Good morning students, how are you all. आज हम ई की मात्रा के शब्द सीखेंगे। ई बड़ी से एक, एक जो होती है, जैसे कि हमने पढ़ पहले पढ़ चुके हैं हम, बड़ी ई से क्या होता है? एक। अब इसकी मात्रा कैसी होती है? इस तरह से बनी होती है बड़ी ई की मात्रा, जिसका साउंड क्या होता है? लंबा जाता है। तो हम शुरू करते हैं। ई की मात्रा जो होती है किस तरह की, ये इस ये जो शेप बना हुआ है इस तरह से बनी होती है। तो हम शुरू करते हैं। घ ड़ ड़, जैसे कि पहले मैंने आपको बताया है कि जो नीचे हलंत लगा होता है वो अब आधा कहलाता है। जैसे उसमें मात्रा लग जाती है तो वो पूरा शब्द, पूरा अक्षर बन जाता है। जैसे कि जैसे ड़ में ई की मात्रा ड़ी, घ ड़ी, क्या बन गया? घड़ी। प, प में ई की मात्रा पी, त में आ की मात्रा ता, तो क्या बन गया? पपीता। ह, ह में आ की मात्रा हा, थ में बड़ी की मात्रा ई, जिसका साउंड क्या जाता है? लंबा जाता है, तो हा थी, तो क्या बन गया ये? हाथी। एक बार फिर हम इसका दोहरान करेंगे। घड़ी, पपीता, हाथी। समझ में आया बच्चों? अब है आगे पढ़िए और समझिए। तो अब हम ई की मात्रा के जो शब्द हैं उनका उनको ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे। ज में ई की मात्रा जी, भ जीभ, द ह में ई की मात्रा ही। जैसे जैसे ही ह में ई की मात्रा लग जाती है तो उसका साउंड क्या हो जाता है? ही। तो ये पूरा शब्द क्या बना? दही। ग ल में ई की मात्रा ली, तो क्या बन गया? गली। स में ई की मात्रा सी, ड़ में ई की मात्रा डी, तो क्या उसका उच्चारण क्या होगा? सीढ़ी। जैसे कि हम बोलते हैं ना, बोलकर देखो देखो जैसे सीढ़ी, तो जो ई की मात्रा है उसका साउंड, जो उसकी आवाज़ होती है वो थोड़ी लंबी जाती है। प में ई की मात्रा पी, ल में ई की मात्रा ली, पीली। न में ई की मात्रा नी, ल में ई की मात्रा ली, तो क्या बन गया? नीली। क में ई की मात्रा की, ल, तो क्या बन जाएगा? कील। न में ई की मात्रा नी, ल, तो क्या बना? नील। झ में ई की मात्रा झी, ल, झील। न में ई की मात्रा, सॉरी, न में ई की मात्रा नी, र, नीर। नीर क्या होता है? नीर का मतलब होता है पानी, ठीक है। भ में ई की मात्रा भी, ड़, भीड़। भीड़ मतलब जहाँ बहुत सारे लोग इकट्ठे हो जाते हैं एक साथ, तो उसको बोलते हैं ना कि भीड़ लग गई। व में ई की मात्रा वी, र, वीर। वीर मतलब क्या होता है? वीर मतलब बहादुर, स्ट्रांग जिसको हम कहते हैं।
म, छ, ल में ई की मात्रा ली तो पूरा शब्द क्या बन जाएगा? मछली। ग, ल में ई की मात्रा ली, च में आ की मात्रा चा, गलीचा। गलीचा क्या होता है? जो फर्श पर बिछाया जाता है, ठीक है। प, स में ई की मात्रा सी, न में आ की मात्रा ना तो क्या हो गया ये? पूरा शब्द क्या बन गया? पसीना। जब हम बहुत मेहनत करते हैं तो हमें पसीना आने लगता है, ठीक है ना। ल, क, ड़ में ई की मात्रा ड़ी तो क्या बन गया? लकड़ी। ग ग, र में ई की मात्रा तो क्या बन गया? गगरी। गगरी क्या होता है? गगरी बोलते हैं मटकी को। र र में आ की मात्रा रा, ज, ध में, अब बताइए आप ध में किसकी मात्रा है? आ की। वेरी गुड। न में ई की मात्रा नी। राजधानी। राजधानी क्या होता है? जैसे हम राजस्थान में रहते हैं तो राजस्थान की राजधानी क्या है? जयपुर। तो ये राजधानी। च, म, क में ई की मात्रा की, ल में आ की मात्रा ला तो क्या बन गया? चमकीला। म, ह में आ की मात्रा हा, र में आ की मात्रा रा, न में ई की मात्रा तो तो नी बन गया ये। अब पूरा जब हम इसको जोड़ के पढ़ेंगे तो क्या बन जाएगा? महारानी। द में ई की मात्रा दी, प में आ की मात्रा पा, व, ल में ई की मात्रा ली, दीपावली। तो पूरा शब्द क्या बन गया? दीपावली। ब, न में आ की मात्रा ना, र, स में ई की मात्रा सी, बनारसी। बनारसी होता है जैसे बनारस में जो लोग रहते हैं उसको बोलते हैं बनारसी हैं, कि बनारसी की साड़ी भी खूब फेमस है, इस तरह से ये है। अब हम ई की मात्रा यानी कि जो हमने ई की मात्रा सीखी है उससे बने अब हम वाक्य सीखेंगे। हमने पहले शब्द सीखे, अब इन शब्दों से बने वाक्य भी सीखेंगे। एक एक माँ, ल में ई की मात्रा ली था, तो पूरा वाक्य क्या बना? एक माली था। ठीक है बच्चों, आया समझ में आपको? उ स का उसका नाम, ब ल बी, ब में ई की मात्रा बी र, उसका नाम बलबीर था। वह वह आ ल सी, आलसी, व ला ल ची, च में मात्रा है ना ई की, तो क्या बन गया ये? लालची था। इस तरह से पूरा सेंटेंस इसका वाक्य बनेगा। वह लालसी व लाल, आलसी व लालची था। ठीक है बच्चों, अब हम आगे पढ़ेंगे। उ स क में ई की मात्रा की, तो क्या बन गया? उसकी। ठीक है।
उसकी बी बी यानी ब में भी कौन सी मात्रा है? ब में ई की मात्रा। बीबी का नाम नाम सीमा था। ठीक है, उसका नाम सीमा था। उ स क में ई की मात्रा की, उसकी एक एक लड़की लड़की थी, उसकी एक लड़की थी। उसका उसका नाम मीरा मीरा था, तो उसका नाम मीरा था। व ह में ह ठ में ई की मात्रा ठी, ल में ई की मात्रा ली, तो पूरा शब्द क्या हो गया? हठीली। हठीली मतलब हट करना, जिद करना, तो वह क्या थी? हठीली थी। वह वह ब ग में ई की मात्रा गी, चे बगीचे में गई। पपीता पपीता, नाशपाती नाशपाती, ककड़ी ककड़ी, व लीची लीची लाई। तो पूरा वाक्य बनेगा पपीता, नाशपाती, ककड़ी व लीची लाई। ठीक है बच्चों। नाशपाती, अब नाशपाती शब्द में ई की मात्रा किस पर आ गई? त पे। तो, तो जैसे ही ई की मात्रा लगती है त पे तो क्या बन जाता है पूरा? नाशपाती। खाकर पानी, पानी पिया, तो नाशपाती खाकर पानी पिया। फिर फिर मिठाई। अब मिठाई शब्द देखो, म में कौन सी ई की मात्रा है बताइए बच्चों? म में ई की मात्रा है, मी ठा ई। समझ में आया ये कैसे हुआ? ये ई की मात्रा, ये ई की मात्रा है और ये ई की मात्रा है, तो पूरा शब्द क्या बन जाएगा? मिठाई खाई। उ स की उसकी माँ ने खीर, ख में जो एक मात्रा दिख रही है वो किसकी है? ई की। खीर बनाई, तो उसकी माँ ने क्या बनाई थी? खीर। इस तरह से बच्चों आपको ई की मात्रा से बने शब्द और शब्दों से बने वाक्य को बार-बार पढ़कर इसका अभ्यास करना है। धन्यवाद।